आज हम बात करेंगे और लोगोस फैट ग्राफ्टिंग के पारे में और यह क्यों इंपॉर्टेंट है हमारी देड़े प्राक्टिस में और मरीजों को किस प्रकार वो हेल्प कर सकती है और लोगोस का मतलब होता है कि आपके खुद के शरीर का फैट और लोगोस फैट ग्राफ्टिंग का मतलब होता है कि आपके शरीर से फैट लेते हैं और उसी फैट को हम पतला करके यूटलाइज कर सकते हैं या इस्तेमाल कर सकते हैं कहीं भी कोरेक्शन के लिए अभी किस किस काम आता है और लोगोस फैट यह समझने की बात है बहुत सारे काम होते हैं because autologous fat में stem cell होते हैं जो हमरे rejuvenation process में बहुत help करते हैं regrowth में help करते हैं जैसे face की बात करते हैं तो कहीं भी depression है cheeks के अंदर कोई infection हो गया यह depression हो गया या acne scar marks है जो बहुत deep हैं या scars है surgery के बहुत पुराने कोई चोट के विसकार हैं कुछ laser से भी improve नहीं हो रहें तो उन cases में autologous fat का बहुत अच्छा रोल है आजकल hair regrowth में भी PRP autologous fat को mix किया जाता है concentration के हिसाब से और बहुत सारे advantages are autologous fat के जैसे कि किसी को breast implant नहीं करवाने एक female है young female है उनको अपना size improve करना है पर उनको implant मतलब foreign material नहीं कराना तो क्या हो पाए है हम आपके पेट की चर्भी ले सकते हैं या कहीं से भी निकाल थाई से निकाल सकते हैं पीट से निकाल सकते हैं या जहां required नहीं है वहां से निकालके हम अपके breast में डाल सकते हैं ताकि breast enhancement हो सके similarly किसी को अगर पट हमारे पटक हैं उसको improve करना है तो fat हम किसी भी under required area से ले सकते हैं और वहां पर डाल सकते हैं तो पटक enhancement, calf enhancement या calf reshaping तो हम इसी भी area को reshap करना हो या कहीं भी depression है बोडी में चाहे वो chest में है पोस्ट गाने को मैस्ट दिया या शरीर में किसी भी हिस्से में है due to some reason या तो पहले operation हो चुका है या कोई infection हो गई थी जिसके विज़े से वो गड़ा बन गया है या scar है जो हील नहीं कर रहा तो उन cases में autologous fat का बहुत अच्छा रोल है यह हमाई day-to-day practice में बहुत करता है क्योंकि मावा बहुत मरीज आते हैं जो facial scars से दिक्कत है acne scars है बहुत साइट treatment ले चुके हैं इंप्रूमें नहीं आ रहा depressions है और चाहते हैं कि texture भी इंप्रूव हो जाए depression भी हो जाए तो autologous fat जो होता है उसके इंदर stencils होते हैं इस stencils क्या करते हैं यह basically उस area को rejuvenate करते हैं collagen boost करते हैं texture improve करते हैं skin soft हो जाती है scar soft हो जाता है and एक overall glow आता है इस area का and जो depression है उसका भी improvement हो जाता है तो बहुत सारे चीजे हैं autologous fat मतलब आपकी खुद की शरीक का जो fat unwanted fat basically अगर मैं बात करूं तो जहां पर required नहीं है चाहे हो tummy में है thighs में है back में है कहीं भी unwanted fat है उसको हम एक अच्छे कारे के लिए इस्तमाल कर सकते हैं मुमीत करता हूं इस वीडिये से आपकी autologous fat grafting क्या होती है और उसके क्या-क्या इस्तमाल होते हैं किया जा सकता है इसके बार में आपकी जानकारी बड़ी है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाद तक्यूश शशका लिएका